नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का स्टडी Glows पर। गवर्नर और स्टेट के अंदर चीफ मिनिस्टर को लेकर कई सारे कॉन्फ्लिक्ट चलते हुए आए हैं। आज कोई नई बात नहीं है, लेकिन नए अध्याय बार बार में जुड़ते रहते हैं। हाल ही के अंदर तमिलनाडु की गवर्नमेंट और वहाँ के जो गवर्नर हैं, उनके बीच में एक कॉन्फ्लिक्ट नया सामने निकल कर आया है। आज हम लोग ये समझेंगे कि गवर्नर जो है वो आखिरकार इतना ज़्यादा परेशान क्यों करता है और उसके पीछे परेशानी का कारण क्या है, वो हम लोग बहुत जड़ से उस चीज़ को समझने वाले हैं। रूट कॉज जो है उसका हम लोग समझने वाले हैं। सबसे पहले यहाँ पर एक सोने का पिंजरा आप लोग को नज़र आ रहा होगा। इस सोने के पिंजरे के अंदर एक चिड़िया कैद है। तो हम लोग ये कह सकते हैं कि ये चिड़िया जो है वो एक अलग ही मौज में रहती होगी। हमको लगता है कि ये सोने के महल में रह रही है, लेकिन वो चिड़िया जानती है कि वो किस पिंजरे के अंदर रह रही है। इस बात को कंफर्म किया था सरोजनी नायडू ने कि जो गवर्नर का पद है वो बेसिकली एक सोने के पिंजरे में कैद चिड़िया के समान है, जो कि बाहर से देखने वाले को लगता है कि वाकई में क्या ज़बरदस्त है, लेकिन जो चिड़िया अंदर कैद है वो कुछ भी कर नहीं पाती है। इसके साथ में ही पट्टाभी सीतारमैया का नाम आप लोगों ने सुना होगा, जिन्होंने कांग्रेस की सबसे अंतिम अध्यक्षता की थी जब वो अधिवेशन स्वतंत्रता के पश्चात आफ्टर फ्रीडम जयपुर के अंदर हुआ था, उसकी अध्यक्षता पट्टाभी सीतारमैया के द्वारा की गई थी। उन्होंने कहा है कि गवर्नर केवल एक ऐसा अभिकर्ता है, एक ऐसा एजेंट है जो कि केवल चाय नाश्ता करवाता है। ठीक है, विजय लक्ष्मी पंडित ने कहा था कि ये केवल एक सैलरी को लेने वाला पर्सन है और इसके अलावा कुछ भी इसका काम नहीं है। मतलब ये जो कमेंट किए जा रहे हैं वो बेसिकली इसलिए किए जा रहे हैं कि गवर्नर का जो पद है वो कोई काम का है ही नहीं। इसके साथ में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि 1969 के अंदर तमिलनाडु की सरकार के द्वारा ही राजमन्नार आयोग गठित किया गया था। राजमन्नार आयोग ने यह कह दिया था कि क्यों ना गवर्नर का पद जो है इसको समाप्त कर दिया जाए, ऐसी कोई पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर होनी ही नहीं चाहिए थी। लेकिन क्या वो बातें मानी गई? नहीं मानी गई। आज भी हम लोग गवर्नर का जो अस्तित्व है वो आज भी हम लोग देखते हैं। The Tamil Nadu government under CM M K Stalin recently filed a case in the Supreme Court. M K Stalin ने हाल ही के अंदर सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक केस दर्ज किया है और ये कह रहे हैं कि वहाँ के जो गवर्नर हैं आर एन रवि, वो मेरी बात नहीं मान रहे हैं, मतलब सरकार की नहीं सुन रहे हैं। तो क्या वाकई में गवर्नर को सरकार की सुननी ज़रूरी होती है या फिर वो किसी भी प्रपोजल को रिफ्यूज कर सकते हैं? आगे हम लोग लेक्चर के अंदर देखने वाले हैं। आप लोग बड़ा ध्यान से सुनिएगा। आप लोग हमारे 75 डेज़ हार्ड चैलेंज को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। आप लोग को लगता है कि कहीं ना कहीं आपकी विल पावर कमज़ोर है, आप एग्ज़ाम के अंदर चार पाँच दस नंबरों से फेल कर जाते हैं, आप बिज़नेस के अंदर अच्छा नहीं कर पा रहे हैं, आपकी फोकस कंसंट्रेशन नहीं है, तो 75 डेज़ तक लगातार हमने 75 डेज़ का हार्ड चैलेंज कंप्लीट किया था, जिसमें आप लोगों को 75 टेक्निक्स बताई गई थी। आप लोग ज़िंदगी के अंदर एक बार इस कोर्स को ज़रूर कीजिएगा अगर लाइफ में बहुत कुछ अच्छा पाना चाहते हैं। चैलेंज कूपन कोड यूज़ कीजिएगा, जिसकी मदद से आप लोगों को डिस्काउंट प्राइस के अंदर ये कोर्स अवेलेबल होगा।
ठीक है? दीपक इंदिरा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सबसे पहले कुछ बेसिक्स मैं आप लोग को बताता हूँ कि क्या बेसिक्स है। देखिए, हुआ क्या है कि तमिलनाडु के अंदर एक हायर एजुकेशन मिनिस्टर ऑलरेडी रह चुके हैं। पिछली बार 2023 के अंदर उनका नाम है के पोनमुडी, यही उनका नाम है। उनको रिसेंटली कोर्ट के द्वारा सजा सुनाई गई थी और उसके बाद में एम के स्टालिन ये चाहते हैं कि तमिलनाडु की जो गवर्नमेंट है, वहाँ पर एक वापस से उनको मंत्री पद दे दिया जाए। गवर्नर का आर एन रवि जो है, उनका कहना यह है कि एक ऐसा व्यक्ति जो कि ऑलरेडी सजा को भुगत चुका है और उसके लिए डिक्लेयर्ड है, और भी आगे जो सजा है वो डिक्लेयर्ड है, भुगत नहीं चुके अभी तक, वो डिक्लेयर्ड है उनके लिए। तो पीपल रिप्रेजेंटेशन एक्ट जो है 1951 का, वो ये कहता है कि अगर किसी भी व्यक्ति को सजा का कोई प्रावधान मिलता है तो उस कंडीशन में वो इलेक्शन नहीं लड़ सकता है और किसी भी पद को नहीं पा सकता है। गवर्नर ने कहा कि ये बेसिकली दोषी है, इस दोषी व्यक्ति को हम लोग कोई भी पद जो है वो नहीं दे सकते हैं, तो मैं इस, इनको पद की शपथ नहीं दिला सकता हूँ। लेकिन एम के स्टालिन का कहना यह है कि सर आप लोग एक, एक बात याद रखिए, एज अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 163 आपके लिए मिनिस्टर ऑफ़ काउंसिल जो है वो बनाई गई है। मिनिस्टर ऑफ़ काउंसिल ने जस्टिस आपको कहा है वो बात आपको माननी पड़ती है। तो मंत्री परिषद जो है जैसी बात कहता है वही बात जो है वो राज्यपाल को माननी पड़ती है, चाहे फिर वो कुछ भी कहे। इस परिस्थिति के अंदर अगर मान लीजिए कि उस मंत्री को या उस व्यक्ति को एमएलए को नियुक्त करने के लिए सरकार कह रही है तो राज्यपाल को नियुक्त कर देना चाहिए, ये राज्यपाल के लिए बाध्यता है। लेकिन तमिलनाडु के अंदर केस ये है, आर एन रवि ये कह रहे हैं कि मैं जो है वो इनको नियुक्त नहीं कर सकता हूँ। एम के स्टालिन इस बात से खफा होकर पहुँच गए हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर कि देखिए गवर्नर साहब जो है हमारी बात नहीं मान रहे हैं, ये है पूरा केस। लेकिन क्या मानना, सलाह मानना ज़रूरी है? तो हम लोग कहेंगे यस, सलाह जो है वो मानना ज़रूरी होता है एज अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 163 के तहत, जिसमें मिनिस्टर ऑफ़ काउंसिल होती है राज्यपाल की हेल्प के लिए। मैं आप लोगों को एक दो आर्टिकल और बता देना चाहता हूँ, आर्टिकल नंबर 200 और आर्टिकल नंबर 201। आर्टिकल 200 में लिखा हुआ है कि अगर कोई भी प्रपोजल राज्यपाल के पास में जाता है तो राज्यपाल उसको रिफ्यूज नहीं कर सकते हैं, राज्यपाल उसको पास करने के लिए बाध्य है। हो सकता है इन these case आप जो है, यानी कि गवर्नर जो है वो बेसिकली राष्ट्रपति को उस प्रपोजल को मूव कर दें कि आप जो है इसके ऊपर डिसीज़न दीजिए। राष्ट्रपति उस प्रपोजल को पास भी कर सकते हैं या फिर उसको रिटर्न भी कर सकते हैं, लेकिन विद इन सिक्स मंथ राज्यपाल जो है वापस राष्ट्रपति को देते हैं कि आप जो है इस पर निर्णय कीजिए। मतलब राष्ट्रपति के पास में भी ऐसी पावर्स होती हैं कि वो स्टेट के अंदर जो भी कोई प्रपोजल होता है, बिल होता है, उसको वो पास कर सकते हैं। ठीक है, अच्छा यहाँ पर देखिए कि जो प्रपोजल या बिल राज्यपाल के पास में पहुँचा है उसको वो पास करने के लिए बाध्य होते हैं, एक बार पुनः विचार के लिए लौटा सकते हैं, ऐसा प्रावधान जो है वो स्टेट्स के अंदर नहीं ही है। ठीक है, चलिए अब आते हैं हम लोग अपने केसेस के ऊपर कि आखिरकार पहले भी ऐसा कहाँ पर हुआ है।
This is the newest chapter मतलब हाल ही के अंदर एक नया चैप्टर जो है वो ऐड हुआ है कॉन्फ्लिक्ट का, और उसमें कहा गया है कि जो भी मिनिस्टर ऑफ़ काउंसिल के द्वारा अगर मान लीजिए कि कोई सलाह दी जाती है तो राज्यपाल उसको मानते हैं, लेकिन केरला के अंदर हाल ही के अंदर ऐसा प्रपोजल जो है वो भी देखने को मिला था। केरला के अंदर क्या हुआ था कि वहाँ के जो गवर्नर गवर्नर थे, उन्होंने भी कुछ ऐसा ही किया था कि वो स्टेट जो चीफ मिनिस्टर है उनकी बात नहीं मान रहे थे और इसको लेकर काफ़ी कॉन्फ्लिक्ट जो है वो ऑलरेडी हो चुका है। अच्छा यहाँ पर देखिए कि आखिरकार लॉ जो है वो क्या कहता है। गिविंग और withholding assent to bill pass by the state legislator और determine the time needed for a party to prove its majority. मतलब गवर्नर के पास में यह अधिकार होता है कि वो किसी भी पार्टी को इस बात के लिए समय दे सकता है कि आप अपना बहुमत सिद्ध कीजिए। मान लीजिए कि हमारे देश के अंदर किसी भी राज्य के अंदर अगर कोई सरकार बनती है, किसी भी पार्टी को वहाँ पर क्लियर जो है मेजोरिटी नहीं मिली है, तो गवर्नर जो है उनके पास में ये सेल्फ डिसीज़न पावर होता है कि वो किसी भी पार्टी को बुलाते हैं और उसको मेजोरिटी शो करने के लिए कहते हैं कि आप अपनी मेजोरिटी को प्रूव कर दीजिए। लेकिन ये टोटली डिपेंड होता है किसके ऊपर, गवर्नर के ऊपर। अच्छा, मान लीजिए कि किसी भी स्टेट के अंदर, किसी एक स्टेट के अंदर 200 जो है वो असेंबली की सीट्स हैं, एक पार्टी ने 80 सीट जीती है, दूसरी पार्टी ने 70 सीट जीती है, तीसरी पार्टी जो है इसने 50 सीट जीती है, है ना, या 40 सीट जो है वो जीती है। अच्छा ठीक है, अब देखिए कि ये दोनों पार्टियाँ जो है इनमें से किसी के पास में मेजोरिटी नहीं है, क्योंकि मेजोरिटी के लिए 101 सीट्स चाहिए थी। यहाँ पर गवर्नर अगर इसको अपॉइंट, इसको जो है वो इनवाइट करता है कि आप अपनी मेजोरिटी यहाँ पर जो है प्रूव कर सकते हैं, जबकि किसको बुलाना चाहिए था, इसको बुलाना चाहिए था जिसके पास में 80 सीटें थी। लेकिन ये गवर्नमेंट, गवर्नर जो है उसका राइट होता है कि वो किसी भी दल को जो है आमंत्रित कर सकता है। तो वही बात जो है वो यहाँ पर इस लाइन के अंदर कही जा रही है। ठीक है, फिर देखिएगा, what have been the friction points in the recent year. Last हाल ही कुछ दिनों के अंदर ऐसे कौन कौन से हमको एग्जाम्पल देखने को मिले हैं। ये बड़ा ही गजब का एग्जाम्पल है। सत्यपाल मलिक जो कि आजकल जो है काफी मुखर हो चुके हैं अपनी बातों को लेकर और काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी के अंदर भी रहते हैं। इन्होंने मोदी की जो गवर्नमेंट है बीजेपी के खिलाफ कई बार जो है वो ऐलान भी किया है कि ये जो गवर्नमेंट है वो बात नहीं मानती है। यहाँ तक कि जब फोर्टीन ऑफ फेब को आप लोगों को पता है कि वो एक ब्लैक डे हमारे लिए था, उसके लिए भी गवर्नर ने कई बार जो है सत्यपाल मलिक ने कहा था कि हमको हेलीकॉप्टर्स वगैरह वो है प्रोवाइड करवाए जाने चाहिए ताकि हमारी आर्मी जो है वो मूव कर सके, लेकिन ऐसा कुछ भी जो है वो नहीं हो पाया था। ये 2018 की बात है। तो जम्मू कश्मीर के गवर्नर हैं सत्यपाल मलिक और वहाँ की जो गवर्नमेंट है, असेंबली है, उसके बीच में भी कई बार जो है वो कॉन्फ्लिक्ट हो चुके हैं। ये बड़ा जबरदस्त एग्जाम्पल है। नवंबर 2019 के अंदर गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी थे महाराष्ट्र के, उन्होंने उन्होंने बीजेपी को बहुत लंबा समय दिया था कि वो अपनी मेजोरिटी को प्रूव कर सकते हैं। जब वो अपनी मेजोरिटी को प्रूव नहीं कर पाए तो केवल एक दिन का समय दिया था शिवसेना को कि वो अपनी मेजोरिटी प्रूव कर पाए। शिवसेना ने एलिगेशन लगाया कि जब बीजेपी को आपने इतना लंबे समय दिया है तो हमको केवल एक दिन क्यों दिया। इसको लेकर गवर्नर की जो पोस्ट है वो बड़ी ही कंट्रोवर्शियल हो जाती है। लेकिन आप लोग के लिए मैं बता दूँ कि 1983 के अंदर 1983 के अंदर एक कमीशन गठित किया गया था, जिसको हम लोग कहते हैं सरकारिया। सरकारिया कमीशन जो गठित किया गया था, इसने अपनी रिपोर्ट 1987 के अंदर जो है सबमिट की थी और उसमें ही कहा था कि गवर्नर हमेशा एक ऐसा व्यक्ति बनना चाहिए जो कि कभी भी पॉलिटिकली कोई भी उसका कनेक्शन ना हो, पहली बात। दूसरी बात, जब भी कोई गवर्नर बने, वो उसी स्टेट का नहीं होना चाहिए जिस स्टेट के अंदर वो गवर्नर है। तीसरी बात कि जब भी वो अपने पद से इस्तीफा दे या उस राज्य के अंदर उसका अपॉइंटमेंट हो तो सीएम की सलाह से ही उसका अपॉइंटमेंट होना चाहिए। ये तीनों बात जो है वो कन्वेंशनल है, ना कि कॉन्स्टिट्यूशनल। ये परंपरा है, ना कि संवैधानिक बाध्यता है, ये ध्यान रखना। तो सरकारी आयोग जो है, इसकी कभी भी रिकमेंडेशन लागू हुई नहीं थी, ठीक है? तो बेसिकली गवर्नर का पद इसलिए जो है वो काफ़ी विवादों के अंदर भी हम लोग देखते हैं। दिसंबर 2020 के अंदर केरला के जो गवर्नर थे, मोहम्मद आरिफ, वो turn down a request to summon मतलब बेसिकली असेंबली से पास होकर एक बिल उनके पास में आया था, उन्होंने उसको रिफ्यूज कर दिया था, जो कि सेंट्रल फार्म लॉज के अकॉर्डिंग था। इसके बाद में कर्नाटका जो पोल्स हुए 2018 के अंदर तो गवर्नर थे Vajubhai Vala invited the BJP from the government and gave B S Yediyurappa 15 days to prove majority. Basically क्या है कि गवर्नर के पास में अधिकार होता है कि वो किसी भी पार्टी को अगर मेजोरिटी साबित करने के लिए टाइम पीरियड देता है, वो सर्टेन टाइम पीरियड कितना होगा, एक दिन का होगा, एक घंटे का होगा, 18 दिन का होगा, 20 दिन का होगा, इसके बारे में कोई भी डिटेल नहीं लिखी हुई है। इसलिए गवर्नर जो है वो अपनी इच्छा से इसका निर्णय करते हैं, ठीक है। Why does this happen? आखिरकार ये हुआ क्यों? The constitution assembly envisaged governor to be apolitical, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली जो थी वो बेसिकली ये चाहती थी कि गवर्नर होना चाहिए, लेकिन गवर्नर का इलेक्शन भी हो सकता है, डायरेक्ट अपॉइंट भी हो सकता है। तो बेसिकली कहा गया कि गवर्नर अगर को मान लीजिए कि इलेक्शन होता है तो इलेक्शन तो पॉलिटिकल पार्टी से लड़ेंगे, तो एक पॉलिटिकल व्यक्ति हो सकता है। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं कि गवर्नर जो है इनको अपॉइंट हम लोग करते हैं और अपॉइंटमेंट जो है वो राष्ट्रपति के थ्रू होगी। कितने समय के लिए होगा ये लिखा हुआ नहीं संविधान के अंदर कि तीन वर्ष पांच वर्ष, उनका जो टेन्योर है वो कितने समय के लिए होगा, इसका कोई भी डिक्लेरेशन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर नहीं है। यहां तक कि उनकी योग्यताएं जो हैं, eligibility as according to article 157, केवल दो ही योग्यता का उल्लेख है, भारत का नागरिक हो और 35 वर्ष की आयु पूर्ण कर चुके हो, केवल यही दो योग्यताओं का भारतीय संविधान के अंदर उल्लेख है, ठीक है। There is no provision for impeachment of governor. Governor को कैसे हटाया जाए इसके लिए कोई प्रावधान संविधान के अंदर नहीं है। Who is appointed by the president, तो प्रेसिडेंट जो है वो सेंट्रल की एडवाइस से, मुख्य प्रधानमंत्री की सलाह से या मंत्रिपरिषद की सलाह से उसको क्या करते हैं, गवर्नर को अपॉइंट करते हैं। While the Governor has five year tenure he can remain officially only until the pleasure of president मतलब वो राष्ट्रपति के uh, कहते हैं कि आशीर्वाद से ही उस पद पर रह सकते हैं, इसके अलावा कोई चांस नहीं, कोई ज़रूरी नहीं पाँच साल का टाइम टेन्योर जो है वो कंप्लीट किया हो या नहीं किया हो। जैसे 2001 के अंदर the National Commission to review the working of constitution headed by the CJI M N Venkata Venkatachaliah and setup by the Atal Bihari Vajpayee. मतलब 2001 के अंदर भी ऐसा एक कमीशन जो है गठित किया गया था ताकि रिफॉर्म इस चीज़ के अंदर किया जाए, लेकिन फिर भी कंक्लूजन यही निकल के आया कि ये जो व्यक्ति है वो एजेंट होता है किसका? सेंटर का। मतलब हर खबर जो है वो सेंटर के अंदर पहुँचा रहा है। चाहे हम लोग आर्टिकल 356 की बात करें, चाहे हम लोग आर्टिकल 360 की बात करें, आपातकाल के अंदर भी गवर्नर जब रिपोर्ट बना के देते हैं सेंटर को, तभी तो वहाँ पर आपातकाल लगता है, ठीक है? अच्छा यहाँ पर देखिए कि no guidelines for the exercise of the governors power. Governor अपनी पावर को किस तरीके से इस्तेमाल करेगा इसके बारे में कोई ज़िक्र नहीं है। अपॉइंटिंग ए सीएम और डिसॉल्विंग द असेंबली, ठीक है, वो अगर असेंबली को डिसॉल्व करता है इसके लिए no limit set for the how long a governor can withhold the assent of bill. वो किसी भी बिल को अपने पास में कितने समय के लिए रोक के रख सकता है इसके बारे में भी कोई ज़िक्र नहीं है। अब हम लोग आते हैं अपने कंक्लूजन के ऊपर। कंक्लूजन क्या था? तमिलनाडु के अंदर जो वाकया हुआ है, क्या वाकई में गवर्नर के पास में पावर है? तो हम लोग कहेंगे कि नहीं, गवर्नर के पास में कोई पावर नहीं है। आर एन रवि ये जो कह रहे हैं वो बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशनली नहीं है। वहाँ पर एम के स्टालिन के सरकार के द्वारा जो भी बिल पास हुआ है उसको आर एन रवि को पास करना ही करना चाहिए था, क्योंकि वो उनके लिए कंपलसरी है। क्योंकि फोर्टी सेकेंड जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ था, बयालीस संविधान संशोधन जो था, उसमें कहा गया था कि वो किसी भी तरीके से बिल को वापस लौटा नहीं सकते हैं, चाहे फिर वो प्रेसिडेंट हो या फिर गवर्नर हो। लेकिन बाद में जाकर एक और अमेंडमेंट हुआ था मोरारजी देसाई की सरकार के अंदर 44 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1978 के अंदर, उसमें लिख दिया गया था कि एक बार पुनः विचार के लिए लौटा सकते हैं। ये थोड़ी सी छूट जो है उसके अंदर दी गई थी, ठीक है। चलिए, ओके, ये ऑलरेडी मैंने आप लोग को बता ही दिया है, ठीक है। चलिए, 75 डेज का हार्ड चैलेंज आप लोग जरूर ज्वाइन कीजिएगा। कूपन कोड यूज करना चैलेंज, जिसे डिस्काउंट प्राइस के अंदर आप लोगों को अवेलेबल होगा। एक बार जरूर इस चैलेंज को ज्वाइन कीजिएगा, आप लोगों को बहुत बेनिफिट इससे मिलेगा। मैं आप लोगों से वादा करता हूँ कि आप अपनी जिंदगी के अंदर कुछ ना कुछ एड ऑन जरूर करेंगे। मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।